Rail Vikas Nigam stock का मंथली टाइम फ्रेम पर चार्ट ओपन हुआ है। तो चार्ट हमको क्या बताता है? अच्छा एक एक बात और कहना चाहूँगा कि यह वीडियो स्पेशल जो है वन ऑफ माय व्यूअर्स के रिक्वेस्ट पे है, उन्होंने कमेंट में किया था कि इस पर एक वीडियो आए। तो मान के चलिए का वीडियो की एजुकेशनल पर्पज़ के लिए है, कोई बाय और सेल का रिकमेंडेशन नहीं हमारी तरफ से। मैं क्या इसमें एनालाइज कर रहा हूँ उसको प्रेजेंट करने जा रहा हूँ। तो RVNL का चार्ट क्या कह रहा है आप जब देखेंगे तो देखेंगे कि मंथली टाइम फ्रेम चूँकि लॉन्ग टर्म के लिए देखा जाता है, एक से तीन साल के लिए, फिर हम मिड टाइम फ्रेम पर भी इसकी एनालिसिस करेंगे। देखिए RVNL जो है यहाँ एक बना है hanging man hanging man pattern, ठीक है। अब हैंगिंग मैन पैटर्न क्या होता है अब इसको देख लीजिएगा, सर्च कीजिएगा। हैंगिंग मैन पैटर्न जो होता है यहाँ बॉडी छोटी बनती है और बिग जो होती है बॉडी की लगभग दोगुनी बनती है और ये टॉप पे फार्म होता है। और हैंगिंग मैन पैटर्न को bearish पैटर्न बोला जाता है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं अब RVNL में वीकनेस देखने को मिल रही है और आप देखेंगे इस महीने यानी सितंबर मंथ की कैंडल रेड बनी हुई है। अभी सितंबर मंथ का पंद्रह दिन ही गया है, पूरा महीना जाएगा तो कंफर्म हो जाएगा कि क्या बन रहा है, ठीक है। इसीलिए अभी हम वीकली टाइम फ्रेम पे भी जाने की कोशिश करेंगे। उससे पहले हम क्या करेंगे तो रिस्क को एनालाइज करेंगे। अच्छा, एक चीज़ और मैं बताऊंगा कि यह मैं व्यू दो लोगों के लिए रखूंगा, जो इसमें फ्रेश एंट्री रख करना चाहते हैं पहली बात, और दूसरा जो इसमें ऑलरेडी निवेशित हैं, ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं, ठीक है, तो क्या कर सकते हैं, मैं बस अपने विचार को प्रकट करूंगा। तो दोनों के लिए मैं देखता हूं। तो सबसे पहले आप अगर पहले से निवेशित हैं और चाहे नया इसमें निवेश करना चाहते हैं तो आपको एक लाइन ऑफ कंट्रोल बनानी चाहिए, एक आपकी सीमा होनी चाहिए कि स्टॉक किसी प्राइस के नीचे जाएगा तो हम पूरी तरह से एग्जिट कर जाएंगे। तो आप देखते हैं कि यह जो है इसका बेस्ट लाइन ऑफ कंट्रोल निकल के आता है। इस कैंडल के ऊपर इसने ब्रेकआउट दिया और वहाँ से तेजी का फॉर्मेशन लगभग हुआ लास्ट वाली कैंडल, ठीक है। तो 434.75 का आप एक लाइन ऑफ कंट्रोल बनाइए। अगर इसके नीचे प्राइस जाएगा तो मैं अगर इसमें निवेशित हूँ तो पूरी तरह से एग्जिट कर जाऊंगा, फिर मैं इसमें बना नहीं रहूँगा। और ये इसके नीचे क्लोजिंग साप्ताहिक टाइम फ्रेम पर आनी चाहिए, यानी जब भी आप सैटरडे संडे को चार्ट देखिएगा, अगर इसके नीचे क्लोजिंग आ जाती है तो इसमें से पूरी तरह से एग्जिट मैं कर जाऊंगा। तो ये हमारी बात रही रिस्क की। देखिए मार्केट में दो ही चीज़ होगा, या तो प्रॉफिट होगा या तो लॉस होगा। तो रिस्क और रिवार्ड दोनों को एनालिसिस करना सबसे महत्वपूर्ण है। सबसे पहले अगर आप पैसा लगा रहे हैं तो रिस्क को जानिए कि आपका रिस्क कितना है। तो यहाँ से अब हमको पता चल गया कि हमारा रिस्क जो है करंट भाव से बन गया 21.75 का, जो लास्ट इसकी क्लोजिंग हुई है वहाँ से 21.75 का इसमें रिस्क है। अच्छा, अब चलिए थोड़ा सा इसका वीकली टाइम फ्रेम देखते हैं, मिड टाइम फ्रेम क्या कहता है। तो जब हम मिड टाइम फ्रेम को देखते हैं दोस्तों इसमें अभी देख रहे हैं, इसमें भी करेक्शन आप देख ही रहे हैं, जैसा कि देख सकते हैं। तो अगर आप नए निवेशक हैं और इसमें अगर आप पोजीशन बनाना चाहेंगे, जैसे मैं बनाना चाहूँ या तो मैं किन स्तर पे बनाना चाहूँगा, तो मैं अगर करंट भाव पे ही लेना चाहूँ फाइव डबल फाइव पे, पाँच सौ पचपन पे, तो ट्वेंटी फाइव परसेंट पैसा इस पे लगाऊंगा, ठीक है। नेक्स्ट जो है इस भाव पे जो कि five forty two point six zero का है, ट्वेंटी फाइव परसेंट इस पे डालूंगा। यहाँ हमारा पचास परसेंट का निवेश हो गया। रिमेनिंग फिफ्टी परसेंट जो है मैं चार फोर हंड्रेड सेवेंटी सेवन यानी चार सौ सतहत्तर के स्तर पे, चार सौ सतहत्तर दशमलव आठ शून्य के स्तर पे लगाना चाहूँगा। इस तरह से इसमें मेरा हंड्रेड परसेंट का निवेश हो जाएगा। इस भागों में क्यों तोड़ रहा हूँ, क्योंकि जो मेरा रिस्क था ना हो, तो रिस्क को, प्रॉफिट को इन्हांस करने का तरीका है कि रिस्क को मिनिमाइज कीजिए। तो जो हमारा रिस्क था उसी को मिनिमाइज करने की कोशिश के उद्देश्य से इन डिफरेंट स्टेप्स में लगाऊंगा। क्योंकि अगर यहाँ मैं एक लाख रुपया हंड्रेड परसेंट डाल दिया सपोज उदाहरण के लिए, तो हमारा सीधा अगर ये गिरता है इसके नीचे इक्कीस हज़ार से अधिक रुपया गायब हो जाएगा, ठीक है। इस रिस्क को मिनिमम करने के लिए मैंने डिफरेंट स्टेप्स में लगाना पसंद करूँगा। ये हमारी राय रही अभी इस पर। और मैं क्या इसमें देखता हूँ उसको रखना चाहता हूँ। आप देखेंगे इसको ज़रा लाइन चार्ट में कन्वर्ट कीजिए। जब भी ये स्टॉक इस लाइन के नीचे आ जाएगा, जब भी इस लाइन के नीचे आ जाता है, यानी कि five one seven point six nine, यूँ मान के चलिए वीकली टाइम क्लोजिंग जब भी इसके नीचे देगा तो इसमें डबल टॉप पैटर्न का फॉर्मेशन हो जाएगा, यानी ये भी एक अपने आप में bearish साइन का पैटर्न है। तो जब तक स्टॉक इस लाइन के ऊपर है तब तक आप मान के चलिए पाँच सौ सत्रह दशमलव छः नौ सात के ऊपर जब तक है, मान के चलिए कि पाँच सौ सत्रह मान लीजिए, पाँच सौ सत्रह के जब तक ऊपर है, क्योंकि इसको कैंडल करेंगे तो बिग थोड़ा सा नीचे इसका आएगा, ठीक है। तो आप इसमें बने रह सकते हैं। इसके नीचे क्लोजिंग आ जाए तो 50 परसेंट तो काट के निकल जाना चाहिए। अब इनके लिए राय दे रहा हूँ जो पहले से निवेशित हैं, जो नए इन्वेस्टर हैं उनके लिए राय दे दिया, उनका रिस्क पता चल गया और रिस्क को ऐसे मिनिमम करेंगे, वो मैंने अपने विचार रखा। जो पहले से निवेशित हैं उनको क्या करना चाहिए कि जब भी इस लाइन के नीचे जाए तो 50 परसेंट या 100 परसेंट आपको काट देना चाहिए, ये आपके ऊपर तय करता है। लेकिन इस लाइन के नीचे चला जाए 434.75 तब तो 100 परसेंट निकल ही जाना, फिर तो सोचना ही नहीं है। और इस लाइन के नीचे अगर जाता है तो 50 परसेंट कम से कम निकल जाना चाहिए अपना लाभ प्रॉफिट लेके, ठीक है। और इसके अलावा मैं अभी इसमें क्या देखता हूँ, इसमें कितने bearish साइन देखने को मिल रहा है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। अब देखेंगे इसमें एक डाइवर्जेंस बन रहा है आरएसआई का, ये देख रहे हैं आरएसआई कहाँ जा रहा है, नीचे की तरफ, और यहाँ देख रहे हैं प्राइस कहाँ जा रहा है, ऊपर की तरफ। तो आरएसआई भी कहीं ना कहीं डाइवर्जेंस पा रहा है, और डाइवर्जेंस क्या है, bearish डाइवर्जेंस है, ये भी कहीं ना कहीं इसमें कमजोरी का संकेत दे रहा है। लेकिन ये आरएसआई bearish आ, का वर्क तब करेगा जब इसका ये सिक्सटी से नीचे चला जाएगा आर एस आई सिक्सटी के नीचे चला जाता है तो कहीं ना कहीं कमजोरी दिखने लगती है प्राइस में फिर, ठीक है। जब तक सिक्सटी के ऊपर है तब तक ये एग्जीक्यूट नहीं हुआ है। वही मान के चलिए इसी लाइन को इसके नीचे अगर चला गया तो स्टॉक में वीकनेस है, फिर तो बने रहना मतलब थोड़ा सा बेवकूफ़ी नज़र आता है, ठीक है। और इसमें फर्दर तेज़ी कब आएगी, तो फर्दर तेज़ी तभी आएगी जो है अपना ये हाई बनाया हुआ है लास्ट का, ठीक है। जब तक इसको नहीं ब्रेक करेगा इस स्तर को, और ये स्तर है छः सौ सैंतालीस दशमलव छः पाँच, ये छः सौ अड़तालीस मान लीजिए, जब तक छः सौ अड़तालीस का ब्रेकआउट नहीं आता है तब तक इसमें फर्दर तेज़ी देखने को नहीं मिलेगी। ये हमारी राय रही RVNL पे। अगर आप इसमें आइडियल स्टॉप लॉस प्लेस करना चाहते हैं, मान लीजिए आप इसमें बहुत पहले से निवेशित हैं, अब हम सारी इन लाइनों को हटाते हैं, ये तो एक ये हो गया। थोड़ा हम आइडियल स्टॉप लॉस की चर्चा करते हैं तो आप देखेंगे कि RVNL का स्टॉक जो है ना कब से तेज़ी आई उसकी हम थोड़ा चर्चा करते हैं, तब आइडियल स्टॉप लॉस प्लेस करेंगे। पहले सारी लाइनों को हटा दें, इसको ज़रा लाइन चार्ट में कन्वर्ट करें, ठीक है। तो मैं पाता हूँ क्या RVNL में देख रहे हैं कब से तेज़ी चल रही है, इसमें 27 जुलाई 2020 से तेज़ी चल रही है दोस्तों, ठीक है। तब से इसमें हायर हाई बना है, देखिए हायर हाई या हायर लो, हायर लो भी बना है तो ठीक है, प्राइस ठीक है। लेकिन यहाँ आप देख रहे हैं यहाँ क्या है, लोअर लो बना है, लोअर लो, लोअर लो, ये अच्छी बात नहीं है। लेकिन यहाँ क्या हुआ है कि इस लो को इसने, अरे इसने इस हाई को काट के एक नया हाई बनाया है, ये तो अच्छी बात है, लेकिन प्राइस टिका नहीं, अब इसके सपोर्ट पे आ गया है। इन सारी चीज़ों को देखिए, जब तक प्राइस इसके ऊपर नहीं निकलेगा तब तक इसमें कमजोरी है। लेकिन अब आइडियल स्टॉप लॉस की हम बात करने जा रहे थे तो जरा हम उसकी बात कर रहे हैं, तो 27 जुलाई 2020 से इसमें तेज़ी आई, इस पर रखिए फिबोनाची और यहाँ आप अपना फिबोनाची लगा दीजिए। अब देख लीजिए, अगर आप पहले से इसमें इस स्तर से निवेशित हैं तो जब भी ये जो है 485 के स्तर को वीकली क्लोजिंग दे देता है, सैटरडे संडे को देखिएगा इसके नीचे क्लोजिंग दे देता है। तो अभी क्या है, चूंकि इसकी लास्ट कैंडल यही है, तो उसी जो लास्ट कैंडल टॉप बनती है उसी पे इसको रखते हैं आइडियल स्टॉप। अगर कैंडल किसी दिन कुछ और बन गई इसके ऊपर तो उसके ऊपर फिर इसको प्लेस कर देंगे। ये इस तरह से ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हो जाता है और एक, एक आइडियल स्टॉप लॉस माना जाता है, ठीक है। तो 485 के नीचे अभी फ़िलहाल अगर निकलता है तो पूरी तरह से फिर 100% इसमें से एग्जिट कर जाना चाहिए या 50% एग्जिट करना जाना चाहिए। लेकिन इसके पहले जो लाइन ऑफ कंट्रोल मैं आपको बता के रखा था, अगर उसके नीचे चला जाए तो पूरी तरह से एग्जिट करना फिर बनता ही है, फिर इसमें बने रहना बेवकूफ़ी है, आप अपने पैसे में आग लगाएंगे। ये हमारी राय रही RVNL के स्टॉक पे, और हमारे चैनल को आप लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, ठीक है। एक बार मैं और बता देता हूँ कि लाइन ऑफ कंट्रोल फाइनल इसकी क्या है, तो लाइन ऑफ कंट्रोल इसकी फाइनल यही स्तर के निकल के आया था 430।
फोर का या फोर थर्टी थ्री मान लीजिए, four thirty three point four two का, ठीक है। इसके नीचे जाएगा तो पूरी तरह से एग्जिट कर जाना है। हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। हमारा कोई बाय सेल का रिकमेंडेशन नहीं रहता है, वीडियो केवल एजुकेशनल पर्पज के लिए है। किसी भी खरीद फरोख्त करने से पहले स्वयं की विवेक का इस्तेमाल करें या अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह लेना ना भूलें। और यह कंसीडर करके चलें कि यहाँ जो भी स्टॉक डिस्कस किया जाता है मेरे या मुझसे रिलेटेड व्यक्ति के पोर्टफोलियो में हो सकता है। धन्यवाद।